हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का YouTube channel Sri art gallery में। आज मैं आप सभी लोगों के सामने एक और न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में एडवर्टाइजमेंट जो जारी किया गया है उसके बारे में बताने की कोशिश करूंगा। ये जो रिक्रूटमेंट है चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट से शो हो रही है और इसमें भी आप लोगों के एक अच्छे पोस्ट देखने को मिल रही है। इसमें जो पार्टिकुलर जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है आप लोगों के स्क्रीन पर ये रहे। देखिए, पूरी तरह से एजुकेशन डिपार्टमेंट चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसमें हम लोग टीजीटी के पोस्टों के ऊपर ध्यान आकर्षित करेंगे आप लोगों का। जैसा आप लोग देख रहे हैं, मैं मोटा-मोटी उन्हीं इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखूंगा। देखिए, ये पूरी तरह से एडवर्टाइजमेंट जो नंबर है वो जीरो पाँच अब्लिक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री है। इसकी जो रिलीज डेट है वो कल नौ फरवरी 2024 को जारी किया गया है। ये आप लोग देख ले रहे हैं। और ये पूरी तरह से जो है ये एक गवर्नमेंटेड जॉब आप लोगों के सामने मिल रही है। यहाँ पर देखिए पूरी तरह से नोटिफिकेशन में दिया गया है, इम्पोर्टेंट नोटिस भी है। हम लोग जो इसकी डेट बात करेंगे, इसकी जो फॉर्म फिलअप करने की जो डेट स्टार्ट हो रही है वो 26 फरवरी से स्टार्ट हो रही है और इसकी जो क्लोजिंग डेट है अर्थात फॉर्म फिलअप करने की जो लास्ट डेट है वो 18 मार्च 2024 है। तो आप लोग 26 तारीख से एक नया ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं चंडीगढ़ के लिए। यहाँ पर जिन जिन पोस्टों का जो रिक्रूटमेंट हो रहा है वो पूरी तरह से दिया गया है। ये देखिए, आप लोग ध्यान दीजिएगा, टोटल जो पोस्ट है 303 पोस्ट है और ये रेगुलर बेस पर ये आप लोगों को नौकरी मिल रही है, मतलब एक गवर्नमेंटेड जॉब है चंडीगढ़ में। यहाँ पर सभी डिपार्टमेंट में आई हुई है, चाहे वो डीपीई का हो, इंग्लिश हो, फाइन आर्ट हो, हिंदी हो, होम साइंस हो, मैथमेटिक्स हो, म्यूजिक हो, पंजाबी हो, संस्कृत हो, साइंस मेडिकल हो, साइंस नॉन मेडिकल हो, सोशल स्टडीज़ के हैं, तो ये सारे डिपार्टमेंट में आए हुए हैं और सभी में एक अच्छी पोस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगी। लेकिन इस पोस्ट में जो फाइन आर्ट की पोस्ट है वो सबसे अच्छी पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो फाइन आर्ट के जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो फाइन आर्ट में जनरल की जो टोटल सीटें हैं वो 24 है, एससी की जो सीटें हैं वो 10 है, ओबीसी की जो सीटें हैं वो 15 है, ईडब्ल्यूएस की 5 सीटें हैं। टोटल जो सीटों की संख्या है वो 54 सीटें हैं। मतलब 303 जो पोस्ट है उसमें फाइन आर्ट की सबसे अधिक 54 सीटें देखने को मिल रही है इस वैकेंसी में। तो फाइन आर्ट वाले खुशी मनाएं और एक नए रिक्रूटमेंट में एक चंडीगढ़ जैसे राज्य में आप लोगों को नौकरी मिल रही है फाइन आर्ट के लिए। और भी इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मैं उन्हीं इम्पॉर्टेंट पॉइंटों को बताऊंगा आप लोगों को जो आपके यूज का हो। तो ये इसकी स्केल पे की बात किया जाए तो देखिए स्केल पे जो है आप लोगों का छियालीस सौ ग्रेड पे की स्केल है। एक अच्छी जो टीजीटी की जो सैलरी दी जाती है छियालीस सौ ग्रेड पे की स्केल है और अपने आप में बहुत ही दमदार ये स्केल है। तो ये आप लोग देख लेंगे। इसकी बात हम लोग essential qualification for the post of TGT के लिए बात करें तो यहाँ पर सभी सब्जेक्टों का एसेंशियल क्वालिफिकेशन दिया गया है। तो हम लोग सीधे अपने फाइन आर्ट पे चलते हैं। फाइन आर्ट का जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए यहाँ पर फाइन आर्ट का जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है इसको आप लोग वॉच करेंगे। देखिए फाइन आर्ट की जो है bachelor of fine art मतलब bfa डिग्री वाले कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर लेंगे। बहुत ही अच्छी बात कही गई है, मतलब केवल bfa वाले candidate eligible. It the equivalent from the recognised university with the fifty percent marks. मतलब ये पूरी तरह से क्या है कि आप लोग bachelor of fine art में हैं तो आप लोग फॉर्म फिलअप कर लेंगे और आपके जो bfa में जो है वो 50 परसेंट मार्क होने चाहिए। यहाँ पर जो शर्त है जो कि सभी रखी गई है कि 50 परसेंट मार्क है वो सभी के पास हैं। तो आप लोग जितने भी bfa वाले कैंडिडेट जो हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, बहुत ही अच्छी है। और नेक्स्ट पॉइंट सभी की है, यहाँ पे क्वालिफिकेशन दी गई है। और क्या इंपॉर्टेंट है? हाँ, इंपॉर्टेंट ये है कि आपके जैसे जो क्वेश्चन आएंगे, देखिए टोटल मल्टीपल एमसीक्यूज बेस पे क्वेश्चन आएंगे। टोटल जो क्वेश्चनों की संख्या होगी वो 150 क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर देखिए 150 क्वेश्चन दिया गया है और क्वेश्चन 150 क्वेश्चन जो होंगे पार्ट वन और पार्ट बी में डिवाइड होंगे। पार्ट वन में जो क्वेश्चन आएंगे वो जनरल से रिलेटेड होंगे और 100 क्वेश्चन जो होंगे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। तो टोटल यहाँ पर क्वेश्चनों की संख्या देखिए टोटल 150 है और टोटल जो आप लोगों के मार्क्स होंगे वो 150 नंबरों का पेपर होगा। टाइमिंग जो आप लोगों को दी जाएगी वो ढाई घंटे का आप लोगों को टाइमिंग दी जाएगी, मतलब 150 मिनट आप लोगों को मिलेगा। कितनी अच्छी पॉइंट दी गई है। पार्ट वन में जो है वो फिफ्टी परसेंट फिफ्टी मिनिमम क्वेश्चन होंगे और सिंगल शिफ्ट में ये पेपर होगा। अब पार्ट बी में जो है वो हंड्रेड मिनट के जो क्वेश्चन होंगे वो हंड्रेड। तो ये आप लोगों को 150 क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जो क्वेश्चन आएंगे आप लोग ये देखिए पार्ट ए में जो 50 क्वेश्चन क्वेश्चनों की जो संख्या दी जा रही है इसमें 12 क्वेश्चन जो आएंगे आप लोगों को उसमें general awareness and reasoning, arithmetic and numerical aptitude से रिलेटेड क्वेश्चन जो आएंगे वो 12 क्वेश्चन होंगे। दूसरा जो होगा आईसीटी से होगा, अर्थात इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से ट्वेल्व क्वेश्चन आएंगे।
थर्ड में जो रखी गई है आपके सब्जेक्ट में टीचिंग एप्टीट्यूड एंड पेडोलॉजी, मतलब ट्वेल्व क्वेश्चन इससे रिलेटेड आएंगे। और फोर्थ पॉइंट में जो टेस्ट ऑफ जो लैंग्वेज से हैं उसमें English, Hindi, Punjabi language the comprehension से जो क्वेश्चन आएंगे वो फोर्टी क्वेश्चन आएंगे। मतलब टोटल जो क्वेश्चन आएंगे वो फिफ्टी क्वेश्चन ये होंगे पार्ट वन में। और पार्ट बी में जो यहाँ पे शो हो रहा है वो हंड्रेड क्वेश्चन होंगे जो कि आपके कंसीडर जो सब्जेक्ट होंगे उससे होंगे। तो question relate relating to subject specially जो आप लोगों के होंगे वो हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। मतलब कितनी बेहतरीन है कि आपके जो सब्जेक्ट होंगे उससे हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और जो जनरल पेपर जो सभी में आप लोग तैयारी कर रहे हैं उससे क्वेश्चनों की संख्या जो होगी वो फिफ्टी होगी। तो टोटल वन हंड्रेड फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे और वन हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स के होंगे। अब देख लेंगे यहाँ पर देखिए सभी पार्ट में यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ये पॉइंट है कि minimum qualifying marks for each part, मतलब प्रत्येक पार्ट से आप लोगों को फोर्टी परसेंट लाना अनिवार्य है। Will be forty percent, मतलब पार्ट वन और पार्ट बी में आप लोगों को फोर्टी फोर्टी परसेंट क्वेश्चन लाने होंगे। मतलब पाँच चौका बीस, मतलब पचास क्वेश्चन में बीस क्वेश्चन आपको वहाँ पर रहना अनिवार्य है। ठीक है, निगेटिव मार्किंग का इसमें प्राविधान है। देखिए यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी है और निगेटिव मार्किंग कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव, मतलब रॉन्ग क्वेश्चन करने पर आप लोगों को zero point two five negative marking देखने को मिलेगा। तो ये रहा टीजीटी की मोटी मोटी पार्टें और कोई बहुत बड़ी नहीं है। यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज़ इनको देखने को मिलती है, जैसे अदर सब्जेक्ट में, जैसे साइंस नॉन मेडिकल में फिजिक्स से कितने क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आएंगे और मैथमेटिक्स से क्वेश्चन कितने आएंगे, ये पहले ही इनका जो प्रोफार्मा है ये बहुत ही सुंदर होता है। टीजीटी साइंस मेडिकल में जो है बॉटनी से कितने क्वेश्चन आएंगे, जियोलॉजी से कितने क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आएंगे, ये सारी बहुत ही अच्छी बातें इन्होंने शो करते हैं चंडीगढ़ डिपार्टमेंट के द्वारा जो इनकी शेड्यूल बनी गई है। उसके बाद जो एग्जामिनेशन जो होगा वो आप लोग देख सकते हैं। ये पूरी तरह से आप लोगों के फॉर्म जो हैं वो पूरी तरह से भरे जाएंगे। हाँ देखिए, अब इम्पॉर्टेंट पॉइंट है एज रिलैक्सेशन की। एज रिलैक्सेशन की बात करें या एज की बात करें तो आपका जो डेट होना चाहिए वो एक एक दो हज़ार चौबीस से, मतलब आपकी आयु की जो गणना की जाएगी वो एक एक दो हज़ार चौबीस से की जाएगी। और इनमें जो मिनिमम जो एज रखी गई है वो 21 वर्ष और मैक्सिमम जो एज रखी गई है सैंतीस वर्ष, मतलब 21 से सैंतीस वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। S C, O B C, E M S, P W D जो मतलब शेड्यूल कास्ट के कैंडिडेट हैं उनको भी लाभ दिया जाएगा। मतलब ये कैंडिडेट जो होंगे वो चंडीगढ़ राज्य से हैं तो उनको दिया जाएगा। और जिस प्रकार से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो एज रिलैक्सेशन में जो छूट दी जाती है वो आप लोगों को यहाँ पर दी जाएगी। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट रही एज से रिलेटेड। और अब हम लोग देख लेंगे जो है बहुत ज़्यादा मोटा मोटी नहीं है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने की जो डेट है वो 26 फरवरी से स्टार्ट हो रही है। सुबह के 11 बजे से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा और 18 मार्च को शाम 5 बजे तक ये फॉर्म फिलअप होगा। मतलब कुल मिला जुला के आप लोगों के पास एक अच्छी है। और ये आ, इनकी वेबसाइट पर पूरी ऑथेंटिक दी गई है। और ये जितने भी होंगे ऑनलाइन मोड पर आपके फीस लिए जाएंगे। फीस की अगर बात किया जाए तो फीस जो होंगे जनरल कैंडिडेटों के लिए एक हज़ार रुपये और अदर कास्ट के कैंडिडेटों के लिए पाँच सौ, मतलब एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपया रखी गई है। तो ये रहा इम्पोर्टेंट पॉइंट। और ये यहाँ पर शेड्यूल दिया गया है जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो कुल मिला जुला के एक अच्छा इंट्रक्शन है, एक अच्छी पहल है हर एक डिपार्टमेंट के लिए। तो फाइन अवार्ड वाले खुशी मनाएं, एक अच्छी वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो चलिए ये एक मोटा मोटी न्यूज़ था, आप लोग इसको वॉच करिए। और किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और अपनी तैयारी के लिए जितने भी फाइन आर्ट के कैंडिडेट हैं इस चैनल से जुड़ जाएं, जो कि प्रैक्टिस कराई जाती है सुबह के सॉरी शाम के सात बजे। आप लोग प्रैक्टिस करिए और एक नया रिक्रूटमेंट में इन्वॉल्व होइए। और भी किसी भी इस नोटिस का फ्री पीडीएफ आप लोग मेरे टेलीग्राम से जुड़कर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अधिक से अधिक दोस्तों तक पहुंचाइए और फाइन आर्ट डिपार्टमेंट के जितने भी कैंडिडेट हैं वहां तक शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए आज के टॉपिक में बस इतना ही। Thank you दोस्तों।